तो पिछले पार्ट में हमने देखा था कि फेंग और बाकी सभी लोग अभी एक टॉम के पास गए थे। वहां पर पहुंचने पर फेंग के साथी फेंग को बताते हैं कि यहाँ एक मास्टर रहते थे और उनके जो करंट एल्डर्स हैं वो खुद उस मास्टर के स्टूडेंट बनना चाहते थे, लेकिन मास्टर ने उसे अपना स्टूडेंट नहीं बनाया क्योंकि उस एल्डर की मेंटल पावर बहुत ज़्यादा कम थी। वैसे जब वो टॉम के पास पहुंचते हैं तो उन्हें वहाँ पर एक आदमी दिखता है। वो आदमी जैसे ही फेंग का हाथ पकड़ता है तो अचानक से फेंग की वो हेवनली थंडर पावर एक्टिवेट होने लगी थी। तो अब इस पार्ट की स्टार्टिंग होती है। हम देखते हैं कि जब उस आदमी ने फेंग का हाथ पकड़ा था तो फेंग की पावर एक्टिवेट हो रही थी और ये पावर ओवरलोड होते जा रही थी। फेंग को भी अपने आप पर कंट्रोल नहीं था। अब वो आदमी ये देखकर डर जाता है और कहने लगता है कि मुझे माफ़ कर दो, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। लेकिन साथ ही वो ये भी कहता है कि चिंता मत करो, तुम्हारा बेटा बिल्कुल सेफ है, उसे कुछ भी नहीं हुआ है। अब फेंग को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन इसके बाद वो आदमी वहां से चला जाता है। अब ये लोग ज़्यादा नहीं सोचते कि आखिर वो कौन था और वहाँ पे क्या कर रहा था, लेकिन अब ये सब सोचे बिना ही सीधा उस टॉम के अंदर चले जाते हैं। वैसे यहाँ पर हम उस आदमी को भी देखते हैं जो कि उनका पीछा कर रहा था। वो अब यहाँ पर भी आ चुका था, लेकिन वो इस चीज़ से हैरान था कि आखिर वो आदमी जो कि अभी फेंग को मिला वो किस चीज़ से डर रहा था। फेंग ने तो उसे कुछ किया भी नहीं, आखिर उसने फेंग में ऐसी कौन सी चीज़ देख ली थी। अब इसके बाद हम वापस से फेंग के पास आ जाते हैं। यहाँ पर वो चारों लोग आगे बढ़ रहे थे। फेंग इस वक्त अपने अंदर की उस आवाज़ से पूछ रहा था कि उससे किस डायरेक्शन में जाना चाहिए। वैसे हम पहले भी देख चुके हैं कि वो आवाज़ फेंग को साफ-साफ बताती है कि उसे लेफ्ट जाना है कि राइट, और यहाँ पर भी उसे वो इसी तरह से गाइड कर रही थी। यहाँ पर फेंग और उसके साथी एक जगह पर पहुँचते हैं जहाँ पर बहुत सारा जो ट्रेजर पड़ा हुआ था, लेकिन वहाँ पर कुछ और लोग भी थे जो कि किसी के हमले का शिकार हो चुके थे। यहाँ पर फेंग के दोस्त कहते हैं कि ये सभी हार चुके हैं, लेकिन फिर भी ये ट्रेजर नहीं पड़ा है। हमें नहीं लगता कि जो भी यहाँ पे आया था वो ट्रेजर के लिए आया था। इसके दो रीजन हो सकते हैं, या तो वो इस जगह की रक्षा कर रहा है या फिर दूसरी चीज कि यहाँ पर वो इस ट्रेजर से भी ज्यादा कोई खतरनाक और रेयर ट्रेजर है। लेकिन अचानक से वहाँ पर लोग आ गए थे जो कि उन्हें पता चलता है कि ये तो उन्हीं के सेक्टर से है, तो इसका मतलब उन्हें इनसे कोई भी डेंजर नहीं है। लेकिन हम देखते हैं कि वहाँ पर जो उनका लीडर था वो कहता है कि ओल्ड मैन के जाने के बाद मुझे लगा कि अब तो हम सेफ हैं, मगर अब तुम लोग आ गए। वैसे तुम लोगों से हमें कोई भी खतरा नहीं है, तुम सभी को तो हम आराम से मार सकते हैं। वैसे यहाँ पर फाइट करने की कोई बात ही नहीं थी, लेकिन वो लड़का कहता है कि असल में उसकी जो सिटी है वो एल्डर शो की सिटी की दुश्मन है। वो कह रहे थे कि ये बहुत ही अच्छा मौका है उनके लिए एल्डर शो से बदला लेने का और उसकी बहन को मारने का। लेकिन इस बात पर फेंग को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो तुरंत उन लोगों पर हमला कर देता है। पहले तो वो उनके लीडर को मारता है जिस चीज़ में उस लीडर का दांत टूट चुका था, और फिर फेंग बाकी सभी से कह रहा था कि अगर तुम लोग अभी भी यहाँ नहीं समझते हो तो तुम्हारे साथ बहुत बुरा होने वाला है। तो अचानक से फिर सीन चेंज होता है।
और हम यहाँ पर एक ओल्ड मैन को देखते हैं, शायद यही वो ओल्ड मैन है जिसकी बात वो लड़का वहाँ पे कर रहा था। यहाँ पर अब तभी वो आदमी आ जाता है जो कि फेंग का पीछा कर रहा था और यहाँ पर अब ओल्ड मैन और उस आदमी की फाइट चालू हो जाती है और हम वापस से फेंग के पास आ जाते हैं। फेंग ने अपनी पावर को एक्टिवेट कर कर उस लड़के को बहुत ही बुरी तरीके से पीट कर हरा दिया था, जिस चीज में उसके साथी लोग भी डर गए थे और कहने लगे थे कि शायद आपको उन्हें हार मान लेनी चाहिए क्योंकि उनका जो लीडर है वो उसके साथ नहीं लड़ पाया, तो वो क्या लड़ेंगे। तो इसके बाद हम देखते हैं कि अब जो खतरा है वो टल चुका था। फेंग तुरंत ही अपनी वो जो पोटली है मतलब स्टोरेज बैग अपना ओपन करता है जो कि उसे शू ने दिया था। इसके अंदर अब सारे ट्रेजर चले जाते हैं और फिर बाद में अब ये लोग यहाँ से निकलने लगे थे। इन्हें अंदर नहीं जाना था क्योंकि इनका आधा काम तो हो चुका है और वैसे भी अंदर जाने का कोई फायदा नहीं है, तो इसलिए सही यही था कि यहाँ से वापस लौटा जाए। लेकिन हम देखते हैं कि जब वो बाहर निकल रहे थे तो फेंग पहले ही जाकर गेट बंद कर देता है और कहता है कि तुम लोग जा सकते हो, मैं कुछ देर बाद आऊंगा, क्योंकि फेंग को अभी और अंदर जाकर और कुछ चीज ढूंढनी थी। अब वो कुछ देर बाद फेंग उस जगह पर पहुंचता है जहां पर वो आदमी और वो ओल्ड मैन फाइट वहां पे कर रहे थे। फेंग देखता है कि ये किसी चीज के लिए लड़ रहे हैं। फेंग को समझ में नहीं आता, लेकिन तभी उसे सामने एक जो क्रिस्टल है वो दिखता है जो कि शाइन कर रहा था। फेंग समझ जाता है कि जरूर ये कुछ रेयर चीज है। अब तभी वहाँ वो आवाज़ बताती है कि ये एयर कंट्रोलिंग टेक्निक का क्रिस्टल है और इसे अब्जॉर्ब करने में फेंग के पास एयर कंट्रोलिंग की पावर आ जाएगी। ये सुनकर फेंग बहुत ज़्यादा शॉक हो जाता है और कहता है कि हाँ, मैंने सही सोचा था, यहाँ पर वो उस दूसरे ट्रेजर से भी ज़्यादा रेयर ट्रेजर है। तो इसके बाद अब तभी वो आवाज़ कहती है कि तुम्हें उनकी फाइट का फ़ायदा उठाना चाहिए और तुम्हें वो जाकर उस ट्रेजर को ले लेना चाहिए। अब फेंग उसकी बात मानता है और सीधा उस जगह पर पहुंच जाता है। वैसे हमें ये भी पता चलता है कि जो ओल्ड मैन है वो बहुत ज़्यादा वो पावरफुल है और ये जो आदमी है वो भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, तो इस वजह से उन दोनों की पावर लगभग इक्वल है, जिस वजह से वो एक दूसरे को हरा नहीं पा रहे थे। तो तभी वो लोग देखते हैं कि फेंग वहाँ स्टोन पर आ चुका है। फेंग वहाँ कह रहा था कि मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं आपको डिस्टर्ब कर रहा हूँ, लेकिन आप लोग अपनी फाइट कंटिन्यू कीजिए, मैं सिर्फ अपना काम करने आया हूँ और फिर मैं यहाँ से चला जाऊँगा। ये चीज़ देखकर ओल्ड मैन बहुत ज़्यादा शॉक थे। वो उस फाइट को छोड़कर वहां से आगे बढ़ने वाले थे फेंग पर हमला करने के लिए, लेकिन तभी वो आदमी कहता है कि चिंता मत कीजिए, वो इस लड़के का लेवल इतना कम है कि ये कभी भी इस टेक्निक को नहीं यूज़ कर सकता है, क्योंकि ये टेक्निक करंट टाइम के लेवल को देखकर अपना मास्टर वो चूज करती है। तो इस टेक्निक को पाने के लिए एक सर्टेन लेवल तो होना ही चाहिए। और पहले भी ये यहाँ पे आए, वहाँ पे कई सारे जो कल्टीवेटर को मार चुकी है। मुझे नहीं लगता कि ये लड़का इसे ऑब्जर्व कर पाएगा। अब यहाँ फेंग उसे ब्रेक डाउन कर कर उसे एब्जॉर्ब करना स्टार्ट कर देता है। कुछ देर तक तो नॉर्मल सी जो प्रोसेस चलती है, लेकिन उसके बाद फेंग की बॉडी अपने आप ही वो उस जो क्रिस्टल को खींच लेती है।
अब यहाँ पर ये लोग समझ रहे थे कि अभी भी कुछ बुरा नहीं हुआ है, फेंग की बॉडी अपने आप ही ब्लास्ट होने वाली है, क्योंकि अगर ये टेक्निक जबरदस्ती कोई एनहेंस करने की कोशिश करता है तो उसकी बॉडी भी ब्लास्ट हो जाती है। लेकिन अब फेंग के साथ बिल्कुल भी अलग हो रहा था, उसकी बॉडी और ज्यादा एनर्जी को एब्जॉर्ब कर रही थी। कुछ देर तक तो ये प्रोसेस ऐसे ही चलता रहता है और उसके बाद अचानक से फेंग बेहोश होकर अपने स्पिरिचुअल वर्ल्ड में आ जाता है। यहाँ पर वैसे तो उसे कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा था, लेकिन जब वो आगे आता है तो उसे बहुत ही बड़ा जो अंडा है वो दिखता है और इसका साइज सच में बहुत ज्यादा ही बड़ा था और असल में ये आवाज वो उसी अंडे के अंदर से आती थी। अब फेंग ये चीज देखकर शौक था, वो कहता है कि मुझे लगा नहीं था कि मेरी बॉडी के अंदर इतना बड़ा एक अंडा होगा, लेकिन अब इस चीज पर वो आवाज उससे कहती है कि मैं कोई अंडा नहीं हूँ और उसके बाद वो सीधा उस पर हमला कर देती है। अब यहाँ फेंग वापस नॉर्मल हो चुका था। यहाँ पर वो दोनों पहले ही बहुत ज्यादा शौक थे, आखिर अभी हुआ क्या था। और ओल्ड मैन फेंग से पूछते हैं कि आखिर वो जो क्रिस्टल है कहाँ गया। तो इस चीज पर फेंग कहता है कि वो तो मेरे ब्रेन के अंदर चला गया है, अगर आपको वो चाहिए तो शायद अब मुझे ब्रेन ओपन कर कर आपको वो तकनीक देनी होगी। ओल्ड मैन को गुस्सा आ रहा था, लेकिन वो दूसरा आदमी कहता है कि बहुत बढ़िया, लगता है कि उस टेक्निक ने तुम्हें अपना मास्टर चूज कर लिया है। यहाँ पर वो फेंग पर हमला नहीं करता और उसके बाद वहां से जाने लगता है। इसके बाद अब हम देखते हैं कि ओल्ड मैन सीधा ही फेंग के ऊपर हमला करने लगते हैं, क्योंकि उन्हें वो टेक्निक वो चाहिए थी और उसके लिए उन्होंने बहुत मेहनत भी करी थी। पहले उन्होंने इतने सारे लोगों को हराया, फिर यहाँ पर उस आदमी से इतनी देर तक फाइट की और अंत में वो टेक्निक उसके हाथ से जा चुकी है। हम देखते हैं कि जब ओल्ड मैन अटैक कर रहे थे तभी अचानक से वहाँ पर वही आदमी आ जाता है जिसे हमने इस टॉम के बाहर देखा था। तब वो फेंग से डरकर भाग गया था, लेकिन अभी वो फेंग को बचाने के लिए आया था। वो कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई फेंग पर अटैक करने की, और इसके बाद वो सीधा उस ओल्ड मैन का गला पकड़ लेता है। हमें पता है कि ओल्ड मैन बहुत ज्यादा ताकतवर है, लेकिन वो आदमी बहुत ज्यादा स्ट्रांग है और ओल्ड मैन भी इस वक्त कुछ नहीं कर पा रहे थे। वो आदमी वहां पर एनर्जी का प्रेशर इतना ज्यादा बढ़ा देता है और उनकी बॉडी में इतनी ज्यादा एनर्जी निकलने लगती है और इससे उनकी बॉडी ही ब्लास्ट हो जाती है। इसकी वजह से वहां पर बहुत ज्यादा तेज ब्लास्ट होता है और एक फायर फैलने लगती है जो कि ओवर एनर्जी के कारण हुई थी। और अब फेंग के अंदर से आवाज आती है कि तुम्हें जितना जल्दी हो सके यहाँ से निकल जाना चाहिए, वरना फिर तुम्हें मौका ही नहीं मिलेगा बचने का। अब वो बात मानता है और तुरंत ही वहां से भाग जाता है। अब यहाँ पर शू और बाकी वो दोनों फेंग को ढूंढने के लिए आ रहे थे, लेकिन अब ये लोग आगे देखते ही वो दोनों शू को लेकर भागते हैं। शू अभी भागना नहीं चाहती थी क्योंकि अभी फेंग तो वहीं अंदर ही है, लेकिन वो दोनों जबरदस्ती उसे वहां से बाहर ले आते हैं। लेकिन हम देखते हैं कि क्या वो अब वहां सीधे बाहर के रास्ते से निकल आए थे।
और इसका मतलब वो पूरा टॉम उस आग में गिर चुका था और बचने का अब कोई भी रास्ता ही नहीं था। तो इस पर शू को लग रहा था कि फेंग को उसने खो दिया और वैसे भी पूरी जो गलती है वो उसी की है, क्योंकि उसी ने फेंग को यहाँ टॉम के अंदर आने के लिए बोला था। अब वो फेंग से कह रही थी कि तभी उसे फेंग की आवाज़ आती है। वो कह रहा था कि मैं इतनी आसानी से तो नहीं मर सकता, ये तो तुम्हारी गलत फहमी है। लेकिन हम देखते हैं कि ये चीज़ देखकर वहाँ शू बहुत ज़्यादा हैप्पी लग रही थी। वो तुरंत जंप वो कर कर फेंग को गले लगा लेती है और कहती है तुम्हें पता है मुझे कितनी चिंता हो रही थी, अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो फिर मैं सबको क्या जवाब देती। वैसे फेंग कहता है कि नहीं, मैं इतनी आसानी से नहीं मर सकता। वैसे उसी वक्त हम देखते हैं कि अभी वो आदमी जो कि कल से ही फेंग का पीछा कर रहा था वो इस वक्त फेंग को ही देख रहा था। लेकिन फिर ये पार्ट यहीं पे खत्म हो जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा। अब मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के बाय बाय, टेक केयर।